आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो मानसून के मौसम में कुछ सब्जीयों से दूर रहने को कहा जाता है आज हम आपको एक ऐसी सब्जी के बारे में बता र बना देती है तो आपको बता दें कि सब्जी को कंटोला के नाम से जाना जाता है कई स्थानों पर इसको मीठा करेला या ककॉड़े के नाम से जाना जाता है तो आईए कि कंटोला नामक इस सब्जी में मीट से भी 50 गुना प्रोटीन ज्यादा होता है अते ये सब्जी खाने से आपके शरीर में ताकत आएगी और आप स्वस्थ बने रहेंगे दूसरा है ये एंटी ओक्षिडेंट से भरपूर होती है इस सब्जी की खास विशिष्टा है कि इसमें एंटी ओक्षिडेंट काफी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं इस कारण ये सब्जी हमारे शरीर की आंग्रिक सफाई में मेहत्कून भूमिका अधा करती है कंटोला नामके सब्जी में फाइटो केमिकल्स पाई जाते हैं जो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाते हैं दोस्तों ये कई बड़े रोगों में लाबदायक है कंटोला नामके सब्जी मानव के शरीर में बड़े रोगों में भी बहुत लाबदा एक सिद्ध होती है आपको बता दें कि ये कैंसर जैसी घातक विमारी से लेकर लिवर की सभी समस्याओं में लाबकारी होती है इसके अलाबा ये खासी जुकाम हाई बलड प्रेशर तथा बजन कम करने में भी बहुत कारगर होती है इस प्रकार से देखा जाए तो कंटोला ना सिर्फ आपको स्वस्त रखने में अपना योगदान देती है बलकि आपको ताकत पर भी बनाती है दोस्तो तो आज ही आप जाईए मारकेट और कंटोला यानी की ककोडा लेकर आईए आपको बहुत फायदा मिलने वाला है दोस्तो आईरवेट समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताए गए इन उसके वैद्यों की राय के मताबिक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीजिए आईरवेट समाधान क्योंकि आईरवेट समाधान है हर रोग का निदान